दोस्तो आज मैं आप सबके बीच रियलमी नार्जो स्रीज के बारे में फुल कंपरिजन एंड स्पेसिफिकेशन बताऊंगा तो वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिए ताकि आपको सारी चीजें समझ में आ जाए तो चलिए सुरू करते हैं नहीं दोस्तो चलिए देखत इसका जो डिस्प्ले होगा 6.5 इंच का होगा 720 x 1600 पिक्सल्स के साथ में आएगा और आपको बात करें तो ड्योट नोच वाटर ड्रोप नोच के साथ में आएगा इसमें आपको डिस्प्ले की क्वालिटी की बात करें तो कलर ओ यस IPS LCD screen 16 multiple color में मिलती है और डिजाइन की बात की जाए तो ये 8 mm ठीक होगा मतलब मोटा होगा और इसका बेट होगा 155 ग्राम जो की काफी अच्छा है 5000 बैटरी के होते हुए भी आगे बढ़ते हुए बात करें इसी के SIM card slot के बारे में तो आपको यहाँ पर dual SIM 4G की लगाने का support मिलेगा जो की GSM, GSM type की होंगी दोनो SIM nano technology की होंगी मतलब दोनो SIM छोटी होंगी आगे बढ़ते हुए बात करें तो आपको आज साड़े बारा बज़े price description में मिल जाएगी क्योंकि यह वीडियो बारा बज़े से पहले बन रहा है आपको इसी चैनल टेकनिकल VIP में काफी सांदार थरीके से सभी चीज़ें मिलेंगी आगे बढ़ते हुए बात करें memory के बारे में तो आपको RAM मिलेगी 3GB storage मिलेगी 64GB दोनों फोनों की सुरुआत 3GB 64GB से ही होगी card slot की बात करें तो yes आपको card slot मिलेगा जिसमें आप 256GB लगा सकते हैं connectivity की बात करें तो GPRS मिलता है EDG मिलता है 3G 4G मिलता है VOLTE support मिलता है और भी अगर दोस्तों आगे देखें हम इसी को तो आपको देखना पड़ेगा की Wi-Fi 5.0 मिलता है जो की latest है और आगे देखें तो USB USB मिलता है Type-C USB charging Type-C USB port मिलता है अलग से support भी करेगा और आगे बढ़ते हुए देखें तो आपको एक फोन में fingerprint sensor भी मिलेगा Face unlock मिलेगा दोनों फोनों में sensor और आपको 3.5 mm headphone jack मिलेगा कैमरा की बात करें तो आपको एक फोन में 48 MP कैमरा मिलेगा जो की 10,000 के अंदर नहीं 10,000 से उपर होगा दफजार के जो अंदर फोन होगा उसमें साइट 48 MP नहीं आएगा लेकिन ऐसा कहा जा रहा है कि Realme चंता को लुभाने के लिए दोनों फोन दफजार के नीचे भी रख सकती है और दोनों ही अच्छे दमदार एक्सपेक्स के साथ में आ सकते हैं क्योंकि इसका तमासा हमने देखा है खूब लाजबाब तरीके से Realme इसे पेस कर रही है हम लोगों के बीच में ताकि लोग इसे खूब ज़्यादा खरीदें और जो कि 10,000 के अंदर जो होता है फोन काफी ज़्यादा विक्री होती है और आगे बढ़ते हुए बात करें तो यह में कैमरा जो है आपका 48 मेगा फिक्सल का होगा एफ उचर होगा है 1.8 और उसके बाद बात करें 8 MP का जो की अल्ट्रा वाइड एंगल होगा उसमें एफ उचर है 2.3 और आपको 2 MP मैक्रो लेंस कैमरा मिलेगा 2 MP Depth Sensor कैमरा मिलेगा इसका पोचर है 2.4 तो दोस्तों और आगे अगर बढ़ते हुए हम बात करें इसी Realme Narjo Series के बारे में तो आपको अगर फीचर की बात करें तो Digital Zoom मिलता है Digital Zoom मिलेगा कैमरा में आपको Auto Focus Flash Flash मिल जाता है टार्च मिलेगी और आगे बढ़ते हुए बात करें तो वीडियो रिकोर्डिंग मिलेगी 1080p 30fps पर FHD Plus वीडियो रिकोर्डिंग आप कर पाओगे Front Camera मिलेगा 16 MP जो की एक में 16 MP होगा और एक में ऐसा माना जा रहा है कि 8 MP कैमरा होगा लेकिन Realme ये कुछ भी कर सकती है आगे देखते हुए बात करें तो iOS Android version 10 पर आधारिक होगा चिपसेट की बात करें तो इसमें थाकत लगी है Helio G80 प्रोसेसर की जो की गेमिंग प्रोसेसर है आप सभी जानते हैं वाख हुवी आगे बढ़ते हुए CPU की बात करें तो 2 GHz पर क्लोग्ड है प्रोसेसर जी प्यू की बात करें तो ARM Mali G52 बाला CPU है Gmail मिलता है Music मिलता है Video मिलता है FM Radio मिलता है और आगे देखे तो आपको Document Reader भी मिलता है और आगे अगर बढ़े हम तो आपको Battery मिलती है Non-remobile Battery मिलती है Size है Battery की 5000 mH और Lithium Polymer Battery है जो की 5 चार्जिंग 18 वाट 5 चार्जिंग के साथ में आती है तो दोस्तो यही थी फुल कमफरिजन लेकिन दोनों फोन सिर्फ प्राइज के मामले में अलग होंगे और कैमरा के मामले में अलग होंगे बाकि सब कुछ सेम होगा तो आप सीधे धड़ाके के साथ इसे खरीज सकते हैं और इसका रिब्यू देखिए देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि जैसे ही हम वीडियो अप्रोड करें आपको नोटिफिकेशन फटा फट मिल जाए क्योंकि दोस्तों हम बहुत जल्द गीबवे लाग रहे हैं आपके लिए इनी दोनों फोनों का आपको मिलेंगे बहुत ही जल्द टेकनिकल वी आईपी में जैहिन दोस्तों देखके आपका बहुत बहुत धन्नवाद पूरा वीडियो देखने के लिए थैंक यू